हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं District Education Officer kaise bane। आप में से काफ़ी लोग District Education Officer बनना चाहते होंगे, लेकिन District Education Officer बनना इतना आसान नहीं है। जिला शिक्षा अधिकारी शिक्षा विभाग में basic shiksha adhikari का पद होता है। Basic shiksha adhikari का पद शिक्षा विभाग में क्षेत्र में एक प्रतिष्ठित पद होता है। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि DEO किसे कहते हैं। राज्य सरकार शिक्षा व्यवस्था के संचालन के लिए प्रत्येक जिले में एक जिला शिक्षा अधिकारी यानी कि DEO की नियुक्ति होती है। शिक्षा विभाग में इसका पद सर्वोच्च होता है। DEO संपूर्ण जिले की शिक्षा व्यवस्था का संचालन करता है। जिले के अंतर्गत स्थापित सभी सरकारी प्राथमिक विद्यालय एवं उच्च विद्यालयों की जांच करता है तथा जांच में कमी पाने पर सुधार करता है। सभी प्रधानाध्यापकों पर एक अध्यापकों की उपस्थिति एवं कार्यों का निरीक्षण करता है। निरीक्षण के दौरान कार्यों में त्रुटि या अनुपस्थिति पाने का दंड भी निर्धारण वही करता है।
District Education Officer बनने के लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो सबसे पहले आपको बारहवीं मतलब ट्वेल्थ का स्ट्रीम से आपको पास करना होगा। किसी भी स्ट्रीम से आप पास कर सकते हैं। बारहवीं के बाद मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करना होगा। जिला शिक्षा अधिकारी बनने के लिए आपको ग्रेजुएशन करना अनिवार्य है, तो पहले आपको ग्रेजुएशन ट्वेल्थ करके ग्रेजुएशन करनी होगी। उम्र सीमा की बात करें District Education Officer के लिए तो आपको उम्मीदवार को 21 वर्ष से 40 वर्ष तक होनी चाहिए और उसके बाद एसटी और एसटी कैटेगरी के जो उम्मीदवार होते हैं उनके अंदर छूट मिलती है। तो अब हम बात करें District Education Officer बनने के लिए कैसे बने या फिर कैसे बन सकते हो आप District Education Officer. District Education Officer बनने के लिए सबसे पहले आपको बारहवीं कक्षा पास करें, जैसे कि मैंने बात कर लिया पहली, ग्रेजुएशन कंप्लीट करनी होगी। ग्रेजुएशन के बाद राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजन करे गए सिविल सेवा एग्जाम को देना होता है, क्योंकि District Education Officer की भर्ती राज्य सिविल सेवा परीक्षा जो एग्जाम कराती है उसके माध्यम से ही हो पाते हैं। आप जिस राज्य में जिला शिक्षा अधिकारी बनना चाहते हैं उसके स्टेट के पीसीएस द्वारा आयोजित सिविल सेवा परीक्षा को एप्लीकेशन फॉर्म भरना होता है। एप्लीकेशन फॉर्म भरने के बाद सिविल सेवा एग्जाम पास करनी होती है। राज्य लोक सेवा आयोग सिविल सेवा परीक्षा तीन चरणों में आयोजित कराई जाती है। सर्वप्रथम प्रारंभिक परीक्षा होती है जिसमें लिखित परीक्षा होती है, इसको एग्जाम को उत्तीर्ण करना होता है। प्रीलिमिनरी एग्जाम के पास करने के बाद मुख्य परीक्षा में आपको होता है, जो मुख्य परीक्षा होती है उस, उसके बाद आपको जब कंप्लीट कर लेते हो तो आपको साक्षात्कार में बुलाया जाता है। मेन एग्जाम को पास करने के बाद उम्मीदवार को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। इंटरव्यू में कुछ सवाल जवाब होते हैं और उसमें आपको दस्तावेज मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है। जिला शिक्षा अधिकारी पद बनने के लिए लास्ट जिसको आप कंप्लीट करने के बाद जिला अधिकारी बन जाते हैं। अब हम थोड़ा बात कर ले डीपली District Education Officer की वेतन कितना होता है, मतलब सैलरी कितना होता है। आपके मन में ये सवाल जरूर होगा कि District Education Officer की वेतन मतलब सैलरी कितना होता है। तो हम आपको बता दें एक शिक्षा अधिकारी का जो वेतन होता है 9,300 से लेकर 36,800 के रुपए के करीब इनको मिलता है। ग्रेड पे 4,800 के प्रति माह मिलता है, ठीक है। और ये सबको आपको ऑलरेडी आप धीरे धीरे बढ़ सकते हैं। जैसा आपको पता है शिक्षा अधिकारी की बात है तो धीरे धीरे जब आप पोस्टिंग लगने के बाद एक दो महीने वाले सातवें वेतन के बाद या फिर एक साल के बाद आपके धीरे धीरे वेतन भी बढ़ जाता है और भी ज़्यादा हो सकती है इससे भी।
हम थोड़ा बात कर ले जिला शिक्षा अधिकारी के कार्यों के बारे में। महत्वपूर्ण जिला शिक्षा अधिकारी व्यवस्था का संचालन करता है, सरकारी प्राइवेट स्कूल के हाई स्कूल की जांच करता है, वह जांच के कमी होने पर उनको पूरा करता है या उसे सुधारने का कार्य करता है। सरकारी स्कूल के प्रधानाचार्य और अध्यापकों की उपस्थिति और कार्यों को जांच जांच करता है, मतलब वो उनका उपस्थिति कितना है और वो हमेशा आते हैं कि नहीं और उनके कार्य क्या है और अच्छे से वो अपने कार्य कर, कर रहे हैं कि नहीं, ये सब कुछ चेक करते हैं। जांच में अधिकारियों की उपस्थिति में गड़बड़ी होने पर या पाने जाने पर तो उनकी हाजिरी कटती है। शिक्षाओं के कार्यों में कमी पाने जाने पर उनको दंड भी निर्धारित किया जाता है। इनका जो मुख्य कार्य होता है वो संपूर्ण जिले के विद्यालयों को शिक्षा व्यवस्था की देख देख रेख करना होता है। तो जैसे कि इस वाली वीडियो में मैंने कंप्लीट आपको बता दिया है कि District Education Officer आप कैसे बन सकते हो, मतलब कि जिला शिक्षा अधिकारी आप कैसे बन सकते हो, ये सब कुछ मैंने पूरे डिटेल में आपको बता दिया है। और भी कुछ आपका डाउट हो तो कमेंट कर सकते हो। और यहाँ तक वीडियो बना तो thanks for watching this video, like this video, share this video, subscribe this channel.